नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि देख पा रहे हैं, railway RPF constable और एसआई की नई भर्ती के बारे में, जो कि 2023 में निकल के आने वाली है। टोटल नंबर ऑफ पद की बात करें इसमें तो जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे 12000 प्लस पद यहाँ आपको आपको देखने को मिलेंगे। योग्यता की बात करें तो यदि आप इसमें दसवीं पास हैं या फिर आपके पास कोई डिग्री है या बारहवीं पास हैं तो आप इसका ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें हम बताने वाले हैं आपको यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं सिलेबस के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस यानी लोगों का सिलेक्शन कैसे होता है, इसमें एज लिमिट क्या मांगी जाती है, पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पे फुल डिटेल के साथ देने वाले हैं। तो दोस्तों जो लोग यहाँ पे railway में RPF, SI और कांस्टेबल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो फुल डिटेल हम यहाँ इस वीडियो में देने वाले हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी। तो दोस्तों अब हम आ गए यहाँ पे अपने बोर्ड पे, इसमें हम आपको बताने वाले हैं जैसे कि देख पा रहे हैं RPF constable अपकमिंग वैकेंसी के बारे में।
किसी देरी के साथ।
तो दोस्तों हम सिर्फ इसमें कांस्टेबल के बारे में बात करेंगे, ठीक है दोस्तों। जो लोग कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर पाएंगे उसके लिए क्या क्या education qualification, age limit, selection process, syllabus, सारी जानकारी हम कांस्टेबल के बारे में बात करेंगे। अभी थोड़ी देर हम बात बात करेंगे क्या इसमें एसआई के लिए भी बात करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो जैसे देख पा रहे हैं इसके लिए एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे अठारह साल से लेकर आपकी उम्र पच्चीस साल तक है तो आप इस ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। रिलैक्सेशन की बात करें तो इसमें आयु सीमा में छूट दी जाती है, ओबीसी को तीन साल की, एस सी को पाँच साल की छूट दी जाती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि शिक्षा योग्यता की बात करें तो दसवीं पास यदि आप हैं तो इसके ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे ओनली फॉर कांस्टेबल के लिए, ठीक है दोस्तों। सिलेबस की बात करें इसके जैसे देख पा रहे हैं एक सौ बीस नंबर के क्वेश्चन आपका पेपर होता है, यहाँ पे एक सौ बीस नंबर ही इसके लिए दिए जाते हैं। टाइम की बात करें तो नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटे का आपको समय दिया जाता है। इसमें भी वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होती है आपकी। सिलेबस की बात करें तो यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं रीजनिंग से पैंतीस क्वेश्चन आते हैं आपके, मैथ से पैंतीस क्वेश्चन, और जीके जीएस की बात करें तो पचास नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे आपके जीके और जीएस से पूछे जाते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो एक सौ बीस हो जाते हैं, जिसके लिए आपको एक सौ बीस मार्क्स ही प्रोवाइड किया जाता है। अब हम बात कर लेते हैं इसके फिजिकल प्रोसेस की, क्योंकि दोस्तों RPF है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसमें फिजिकल रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि देख पा रहे हैं फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या होती है, तो जैसे देख पा रहे हैं हाइट की बात करें तो दोस्तों मेल कैंडिडेट्स के लिए 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट सेंटीमीटर हाइट जो हो, होनी चाहिए सेंटीमीटर में एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की होनी चाहिए। चेस्ट की बात करें तो जैसे कि देख पा रहे हैं अस्सी सेंटीमीटर से लेके पिचासी सेंटीमीटर तक आपका फुलाव होना चाहिए पाँच सेंटीमीटर का, ठीक है दोस्तों। वहीं रनिंग की बात करें तो सोलह सौ मीटर की आपकी रनिंग होती है, जो कि पाँच पैंतालीस में आपको मांग मांगी जाती है, ठीक है दोस्तों। हाई जंप की बात करें तो चार फीट तक आपको हाई जंप लगानी होती है। लॉन्ग जंप की बात करें तो चौदह फीट आपको लॉन्ग जंप लगानी होती है। वहीं क्राइटेरिया हम बात करें फीमेल के लिए, जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हाइट की बात करें तो वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए आपकी हाइट, इसमें चेस्ट का कोई एक्सपेंशन नहीं होता, ठीक है दोस्तों। इसकी जो रेस होती है वो आठ सौ मीटर की होती है, जिसके लिए टाइमिंग दिया जाता है तीन पैं तीन पैंतालीस मिनट, तीन मिनट पैंतालीस सेकंड का टाइम दिया जाता है। हाई जंप की बात करें तीन फीट होती है, लॉन्ग जंप की नौ फीट होती है। तो दोस्तों ये टोटल क्राइटेरिया जो मैंने आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं सारा क्राइटेरिया ये ओनली फॉर कांस्टेबल के लिए होता है। अब हम बात करते हैं एसआई के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन और क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है।
तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे जैसे देख पा रहे हैं RPF SI upcoming vacancy को लेकर। तो जैसे कि देख पा रहे हैं इसके लिए एज लिमिट की बात करें तो यदि आपकी उम्र 20 साल से लेकर 25 साल तक है तो आप इसके ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और एज रिलैक्सेशन आयु सीमा में छूट की बात करें तो ओबीसी को तीन साल की और एस सी को पाँच साल की छूट देखने को मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं इसके शिक्षा योग्यता की। शिक्षा योग्यता की बात करें तो यहाँ पे यदि आपके पास ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है यानी डिग्री है ग्रेजुएशन की तो आप इसका ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं इसके सिलेबस को लेकर। सिलेबस जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पर आप सिलेबस की बात करें तो जैसे कि कांस्टेबल में आपका 120 नंबर का क्वेश्चन पेपर आता है और इसके लिए 120 नंबर यहाँ पे भी सेम पैटर्न है, सेम सिलेबस है, ठीक है दोस्तों। बस यहाँ पे पोस्ट का फ़र्क है, ठीक है दोस्तों, जैसे कि देख पा रहे हैं। और लेवल ऑफ क्वेश्चंस की तो इसके लिए भी नब्बे मिनट का टाइम दिया जाता है, डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाता है। और इसकी बात करें नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होती है। जनरल अवेयरनेस यहाँ पे पचास नंबर क्वेश्चन आते हैं, मैथ से आपके पैंतीस का आता है, रीजनिंग भी पैंतीस नंबर के क्वेश्चन पेपर आता है आपका। तो टोटल नंबर क्वेश्चन की बात करें तो एक सौ बीस होता है, जिसके लिए आपको एक सौ बीस नंबर प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट की। तो जैसे हाइट की बात करें मेल कैंडिडेट्स के लिए तो 165 सेंटीमीटर सेम हाइट जो कांस्टेबल मांगी जाती है वही एसआई मांगी जाती है। एस सी एस टी को यहाँ पे छूट देखने को मिलता है जो कि 160 सेंटीमीटर की होती है। लॉन्ग जंप की बात करें तो 12 फीट यहाँ पर मांगा जाता है लॉन्ग जंप। हाई जंप की बात करें तीन फीट नौ इंच मांगी जाती है। रनिंग की बात करें तो सोलह सौ मीटर की रनिंग यहाँ पे आपका सेट सेट होता है जो कि यहाँ पे साढ़े छः मिनट में आपको क्लियर करना होता है, ठीक है दोस्तों। वही हम बात करें फिजिकल की, जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, जो फीमेल एसआई के लिए अप्लाई करना चाहेंगी, फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। एस सी एस टी को यहाँ पे जैसे कि 152 सेंटीमीटर के यहाँ पे छूट देखने को मिलता है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे जैसे लॉन्ग जंप की बात करें तो नौ फीट आपकी लॉन्ग जंप होती है फीमेल के लिए। हाई जंप की बात करें तीन फीट होती है। और रनिंग यहाँ पे सेम होती है, आठ मिनट की होती है, आठ सौ मीटर की होती है, जो कि आपको चार मिनट का समय दिया जाता है, ठीक है दोस्तों।